नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है Government Employees Welfare की नई और फ्रेश वीडियो में। सभी सरकारी कर्मचारियों और पेंशन भोगियों के लिए आज की दो बड़ी खबरें। जी हाँ दोस्तों, हमारे सभी केंद्रीय कर्मचारियों और सभी सरकारी कर्मचारियों के लिए दो बड़ी और महत्वपूर्ण अपडेट निकल के आ रही हैं, तो चलिए इस वीडियो के माध्यम से जानते हैं। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो नीचे जो लाल कलर का सब्सक्राइब बटन है उसे दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में जो घंटे का बटन है उसे भी ज़रूर दबा दें ताकि आने वाली हर नई वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहेगी। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारी पहली बड़ी खबर, खुशखबरी 1 जनवरी 2020 से बदल जाएगा ईपीएफ का नियम, 50 लाख कर्मचारियों को होगा बड़ा फायदा। जी हाँ दोस्तों, मोदी सरकार 1 जनवरी 2020 से ईपीएफ के नियम में बदलाव करने जा रही है। कर्मचारी की सोशल सिक्योरिटी को देखते हुए यह कदम उठाया गया है। ईपीएफओ के 6 करोड़ कर्मचारियों के साथ ही 50 लाख अन्य कर्मचारियों को भी इसका फायदा मिलेगा। श्रम मंत्रालय ने इस संबंध में 31 अक्टूबर को एक नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। दोस्तों दोस्तों ईपीएफ के नियम उन सभी कंपनियों और संस्थाओं में लागू होते हैं जहां कर्मचारी की संख्या 20 या इससे ज़्यादा होती है। अब केंद्र सरकार ने कर्मचारियों की सोशल सिक्योरिटी देने के मकसद से इसकी सीमा 10 कर दी है दोस्तों। और दूसरा बड़ा फायदा आपको होगा कि जम्मू कश्मीर में प्राइवेट सेक्टर में काम करने वाले कर्मचारी को अब तक पेंशन का फ़ायदा नहीं मिलता है। ईपीएफ स्कीम लागू होने से अब उन्हें पेंशन मिलने लगेगी। और दोस्तों हमारी अगली बड़ी खबर, हमारे जितने भी सरकारी कर्मचारी है, केंद्रीय कर्मचारी हैं, पेंशन भोगियों के लिए बड़ी खबर है। एनपीएस पर आर पार की लड़ाई लड़ेंगे रेलवे कर्मी। जी हाँ दोस्तों, रेलवे कर्मचारी पिछले 4 सालों से नई पेंशन योजना को समाप्त कर पुरानी पेंशन योजना लागू करने की मांग को लेकर आंदोलन भी कर रहे हैं। और दोस्तों शुक्रवार को इस सेंट्रल रेलवे कर्मचारी यूनियन के आह्वान पर आयोजित महासभा में ऑल इंडिया रेलवे में फेडरेशन के महामंत्री शिव गोपाल मिश्रा जी ने एनपीएस को समाप्त करने के लिए जंग का ऐलान कर दिया है। दोस्तों रेलवे कर्मी अब अपनी लड़ाई में डाक कर्मियों के साथ साथ बिहार के शिक्षक व छात्रों का भी सहयोग लेंगे। शीघ्र ही दिल्ली पहुंचकर संसद भवन का घेराव करेंगे। दोस्तों मिश्रा जी ने कहा कि एनपीएस को लेकर रेलवे कर्मचारी आर पार की लड़ाई के मूड में है। संसद घेराव के बाद समान विचारधारा वाले संगठन के साथ मिलकर भारत बंद की तैयारी भी की जा रही है। तो दोस्तों ये थी आज की दो लेटेस्ट खबरें। उम्मीद करते हैं वीडियो में दी गई जानकारी ज़रूर आपके लिए यूजफुल रही होगी। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत।